हरे कृष्णा, मेरे चैनल Natkhat Laddu Gopal में आप सबका स्वागत है। आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। अगर आपको भी ये वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आज की वीडियो में आपके सिर्फ पचास साठ रुपये खर्च होंगे और आपके हाथों से बहुत बड़ा दान पुण्य हो जाएगा। मेरे जैसे बहुत सारे लोगों का मन होता है कि हम बहुत सारे लोगों को खाना खिलाएं, दान पुण्य करें, लेकिन हमारा इतना सामर्थ्य नहीं होता है। देखिए, मैं कोई पंडित नहीं हूँ और ना ही मैं कोई ज्योतिषी हूँ, लेकिन ये जो उपाय मैं आपको बता रही हूँ ये हमारी मम्मी और दादियाँ बहुत पहले से करती हुई आ रही है। अगर आप उनसे पूछोगे तो वो इस उपाय के बारे में ज़रूर बताएंगे कि इस उपाय को करने से कितने सारे लाभ होते हैं। हमें करना क्या है, हम आज बनाएंगे चींटियों का पाँच छः महीने के लिए खाना। जी हाँ, यही हमारा आज पचास साठ रुपये का जो बहुत बड़ा दान होगा ये वही है। इसके लिए हमें एक सूखा नारियल ले लेना है। नारियल को अगर आप थोड़ा बड़ा साइज़ का लोगे तो वो ज़्यादा दिन चल जाएगा चींटियों के लिए, तो वो और भी ज़्यादा अच्छा है, वरना आप किसी भी साइज़ का कोई भी सूखा नारियल ले सकते हैं जो आमतौर पर हम अपने घर में यूज़ करते हैं। उसे हम ऊपर से थोड़ा कट कर लेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर जो फीलिंग ऐड करेंगे उसे हम तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने लिया एक कटोरी आटा, उसमें मैंने आधा कटोरी बेसन डाल के उसे भून लिया है, क्योंकि आटा भूनने से वो चींटियों को नुकसान भी नहीं करेगा और आटे की जो लाइफ होती है वो ज़्यादा दिन चल जाती है। हमने आटे को अच्छे से भून लिया। अब हम इस आटे को एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे और इस आटे में हम मिक्स करेंगे पिसी हुई चीनी। आप शक्कर भी ऐड कर सकते हो, आप खांड भी ऐड कर सकते हो, आपके पास जो अवेलेबल हो वो आप ऐड कर सकते हो। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच काले तिल और एक चम्मच डालूँगी मैं वाइट तिल, सफ़ेद तिल जो होते हैं। और इस मिक्सचर को मैं अच्छे से तैयार करके नारियल के अंदर अच्छे से फिल कर लूँगी। ये देखिए, हमने सूखा नारियल ले लिया। अब इस जो जो मिक्सचर हमने तैयार किया था उसको हम इस नारियल के अंदर अच्छे से दबा दबा के मिक्स कर लेंगे, मतलब भर लेंगे दबा दबा के इस तरीके से नारियल को। और ये हमारा चींटियों के लिए पाँच छः महीने का खाना हो जाएगा। कहा जाता है कि इससे बड़ा कोई भी दान पुण्य नहीं होता है कि हम बेजुबान जीवों के लिए, छोटे-छोटे कीट पतंगों के लिए खाना तैयार कर रहे हैं। क्योंकि देखो, हम इंसान हैं, हम तो कैसे भी किसी भी तरीके से अपना खाना खुद खोज लेते हैं, बना लेते हैं, खा लेते हैं बना के। लेकिन जो जानवर होते हैं, चींटियाँ होती है, कीट पतंगे होते हैं, छोटे-छोटे बहुत सारे जीव होते हैं, वो अपना खाना बना ढूंढने के लिए उन्हें बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है।
अगर आप ऐसे ऐसे चींटियों के लिए, ऐसे जीवों के लिए खाना डाल रहे तो बहुत बड़ा दान पुण्य इसे माना जाता है। और इसके बाद हम इस नारियल को इस तरीके से मोली से अच्छे से कवर कर लेंगे जिससे कि ये आटा बाहर ना निकले। अब आपको क्या करना है कि इसे, ये जो सूखा नारियल हमने तैयार किया है, इसे आप किसी भी माना जाता है कि अगर आप पीपल के या बरगद के पेड़ के नीचे दबाओ तो सबसे ज़्यादा अच्छा है, वरना आपके आसपास कोई भी पेड़ हो आप उस पेड़ के नीचे उसे दबा सकते क्योंकि चींटियाँ जो होती है वो पेड़ के आसपास ही ज़्यादा आती है। अदरवाइज़ अगर आपके आसपास पार्क वगैरह में कहीं भी जहाँ पे चींटियाँ वगैरह ज़्यादा आती है, आप वहाँ भी इस नारियल को ज़मीन में थोड़ा सा गड्ढा करके दबा सकते हैं। ये देखिए, मैं मंदिर में आई थी, हमारे यहाँ पे जो मंदिर था वहाँ पे पीपल का पेड़ है और मुझे खेत वगैरह में जाना नहीं पड़ा था, ये हमारे पास में ही पड़ जाता है। तो मैंने यहाँ पे आने के बाद एक छोटा सा गड्ढा किया और इस तरीके से मैंने इस नारियल को इस गड्ढे में रख दिया था। मैं एक्स्ट्रा थोड़ा सा ये सूखा आटा मतलब आटा लेके आई थी अलग से, ये मैंने थोड़ा सा इसमें इस तरीके से बाहर डाल दिया जिससे चींटियों को इसकी खुशबू आ जाएगी, मतलब पता चल जाएगा उन्हें कि यहाँ पे हाँ उनके खाने के लिए कुछ है, तो वो आराम से इस खाने को ढूंढ सकती है, उन्हें खाने को ढूँढने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। और फिर उसके बाद इस तरीके से मैं मैं ज़्यादा दबाऊंगी नहीं, और इस तरीके से हल्का दबाते हुए इस गड्ढे को मैं दोबारा से भर दूँ। हमने नारियल को अच्छे से मिट्टी में दबा दिया, ये देखिए, और ये हमारा चींटियों के लिए छः सात महीने का खाना तैयार हो गया है। इसे बहुत बड़ा दान माना जाता है हमारे यहाँ पे। और मैं एक्स्ट्रा आटा लेके आई थी, वो मैंने चींटियों के लिए इस तरीके से बाहर से डाल दिए। यहाँ पे बहुत सारी चींटियाँ आई हुई थी। तो हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप शेयर कर दीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।